हेलो दोस्तों, आपका बहुत ही स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Revving Engine में। तो दोस्तों, आज हम एक एंट्री लेवल गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है Maruti Suzuki Alto. तो दोस्तों, इसके कंपटीशन में डैटसन रेडिगो आती है और रेनॉ क्विड आती है, जो कि इससे दिखने में काफ़ी अच्छी हैं, काफ़ी क्या बोलते हैं मॉडर्न डिज़ाइन है उनका, लेकिन इसका डिज़ाइन जो है वो काफ़ी सिंपलिस्टिक है। तो फिर भी आज लोग इसको क्यों पसंद करते हैं इतना, तो चलिए इसके बारे में हम जानते हैं। और जिस वेरिएंट के बारे में बात करने वाले हैं वो है इसका वी एक्स आई प्लस वेरिएंट। तो चलिए बिना किसी तरीके शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। तो यहाँ पर आपको बहुत ही सिंपल सा लुक मिलता है इस गाड़ी में और बहुत ही क्यूट लगती है दिखने में गाड़ी। यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प्स मिलते हैं और इसमें आपको ऑरेंज कलर का इंडिकेटर मिलता है इंटीग्रेटेड। बीच में आपको सुजुकी का लोगो मिलता है और नीचे आपको गाड़ी में ग्रिल मिलती है, रेडिएटर ग्रिल। और यहाँ पर आपको L E D D R S लगाने की प्लेसमेंट भी मिलती है, लेकिन आपको इसमें L E D, L E D D R S नहीं मिलते हैं, जैसा कि आपको रेनॉ क्विड में मिलते हैं और डैटसन रेडिगो में मिलते हैं। इसमें आपको टॉप वेरिएंट में भी ये नहीं मिलता, ये आपको आफ्टर मार्केट ही लगवाना पड़ेगा। और बात करें गाड़ी के बोनट की, तो आपको बहुत ही छोटा सा बोनट मिलता है गाड़ी में, क्योंकि गाड़ी की लेंथ भी बहुत कम है और इस गाड़ी की विड्थ भी बहुत कम है, तो आप इसको पतली पतली गलियों से आराम से निकाल सकते हैं बिना किसी तकलीफ़ के, और इसको पतली पतली जगहों पे पार्क भी कर सकते हैं। और इसीलिए पहाड़ों में बहुत ज़्यादा चलती है, क्योंकि वहाँ पे सड़कें बहुत ही पतली होती हैं और वहाँ से आपको गाड़ी निकालने में परेशानी हो सकती है अगर आपकी गाड़ी बहुत ही बड़ी हो तो, वरना कोई तकलीफ़ नहीं होती। इसलिए वहाँ पर इतनी ज़्यादा बिकती है। और ख़ासकर इसका स्टैंडर्ड वेरिएंट, जिसमें आपको एसी और पावर स्टीयरिंग भी नहीं मिलता है। और दोस्तों बात करते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गाड़ी के डायमेंशंस की। तो गाड़ी की लेंथ है three four four five M M, गाड़ी की विड्थ है one five one five M M, गाड़ी की हाइट है one four seven five M M. और आपको गाड़ी में तेईस सौ साठ एम एम का व्हील बेस मिलता है, जो कि सेगमेंट के हिसाब से थोड़ा छोटा है, क्योंकि गाड़ी ही छोटी है, क्या करें। और आपको यहाँ पर एक सौ साठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जो कि सफिशिएंट है, क्योंकि इसका व्हील बेस जो है वो काफ़ी कम है। तो जब तक पहला पहिया उतरेगा तब तक दूसरा पहिया ऑलरेडी उस गड्ढे में चढ़ चुका होगा या फिर स्पीड ब्रेकर में चढ़ चुका होगा, तो इसमें ज़्यादा तकलीफ़ आती नहीं है ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में। और इसको आप ख़राब रस्तों पर आराम से चला सकते हैं बिना किसी तकलीफ़ के। और यहाँ पर आपको चौदह इंचज़ के स्टील व्हील्स मिलते हैं व्हील कवर्स के साथ। और इनका जो टायर प्रोफाइल है वो है one forty five by eighty R twelve का, बारह इंचज़ के हैं ये। साइज़ के हिसाब से छोटे लगेंगे आपको, लेकिन गाड़ी को देखकर आपको लगेगा नहीं कि ये छोटे हैं। वैसे तो लोग इसमें आफ्टर मार्केट भी लगवा लेते हैं अलॉय व्हील्स चौ तेरह या चौदह इंचज़ के, पंद्रह तो खैर मुश्किल ही हो जाएगा, लेकिन तेरह चौदह के तो लगवा ही लेते हैं। लेकिन उससे गाड़ी की ब्रेकिंग पे फ़र्क पड़ता है, स्टेबिलिटी पे फ़र्क पड़ता है, और गाड़ी की जो कंफर्ट है, सस्पेंशन है, उस पर भी फ़र्क पड़ता है। तो मैं किसी को सजेस्ट करता नहीं हूँ कि आपको बड़े साइज़ के इसमें पहिए लगवाने चाहिए।
और आफ्टर मार्केट अलॉय सेफ़ भी नहीं होते हैं क्योंकि वो चाइनीज़ माल होता है ज़्यादातर और वो कभी भी टूट सकता है अगर आप किसी बड़े से गड्ढे में गाड़ी को घुसा दो तो। और यहाँ पर आपको बॉडी कलर्ड डोर हैंडल्स मिलते हैं, लेकिन जो ओ आर वी एम है वो आपको ब्लैक डॉट ही मिलता है, लेकिन ये दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है, स्पोर्टी लगता है। और आप इसको इंटरनली एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको इसको फोल्ड मैनुअली ही करना पड़ेगा। और आपको गाड़ी के फेंडर पे गाड़ी का इंडिकेटर मिलता है और आपको इसके दरवाज़ों पे साइड बीडिंग भी मिलती है। ये ऑप्शनल नहीं है, ये गाड़ी के साथ ही आती है। और ये जो डोर वाइजर्स देख रहे हैं आप, ये एक्सेसरीज का पार्ट है, ये गाड़ी के साथ स्टैंडर्ड नहीं आता है। और अब बात करते हैं गाड़ी के रियर प्रोफाइल की। तो यहाँ पर आपको लीफ शेप में इसकी हेलोजन टेल लाइट्स मिलती हैं, जो कि दिखने में काफ़ी अच्छी लगती हैं और सिंपल लगती हैं। और गाड़ी का पीछे से लुक जो है वो काफ़ी सिंपल है। इसको बहुत ही सिंपल स्टाइल से बनाया गया है, इसमें कोई ऐसा शार्प लुक्स वाला काम नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी दिखने में गाड़ी काफ़ी अच्छी लगती है आपको। आपको क्या सभी को अच्छी लगती है, इसको कौन नहीं पसंद करता होगा। और अब बात करें, यहाँ पर आपको दरवाजे पे सिर्फ सुजुकी का लोगो मिलता है और ऑल्टो की बैजिंग मिलती है। इसमें आपको कोई वेरिएंट की बैजिंग नहीं मिलती है, जो कि अच्छी बात है, किसी को पता नहीं चलेगा कि आप बेस वेरिएंट चला रहे हैं या टॉप वेरिएंट चला रहे हैं। और नीचे आपको इसके बम्पर में दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, लेकिन कंपटीशन में चार आते हैं, सॉरी तीन आते हैं, जिसकी रेनो क्विड में भी तीन आते हैं और डेटसन रेडिगो में भी चार आते हैं। लेकिन फिर इनका इसका प्राइस भी उनसे कम ही है, तो इतना तो एक्सपेक्टेड था ही। और बात करें गाड़ी के बूट स्पेस की, तो यहाँ पर आपको 177 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है, जो कि सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी कम है, क्योंकि आपको रेनो क्विड में लगभग 280 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, नहीं 270 लीटर का शायद से। और आपको रेनो और डेटसन रेडिगो में आपको 222 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, जो कि इससे ज़्यादा ही है। और अच्छी बात यह है कि आपको गाड़ी में पीछे पार्सल ट्रे मिलती है, जो कि कंपनी से स्टैंडर्ड फिट होकर आती है। और बात करें गाड़ी के फ्रंट डोर की, तो यहाँ पर आपको डोर पॉकेट्स मिलती हैं, लेकिन बॉटल होल्डर नहीं मिलता है, क्योंकि गाड़ी की विड्थ काफ़ी कम है। और यहाँ पर आपको स्पीकर की प्लेसमेंट मिलती है। और हाँ, इसमें आपको म्यूज़िक सिस्टम मिलता है अंदर, उसकी बात करेंगे अंदर चल के। और यहाँ पर आपको पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स नहीं मिलते हैं, वो भी आपको सेंटर में ही मिलते हैं। उसकी बात भी हम अंदर चल के ही करेंगे। तो चलिए, इतना अंदर चल ही रहे हैं तो फिर गाड़ी के अंदर ही चलते हैं, इंतज़ार किस बात का। तो अंदर में सबसे पहले हम बात करते हैं गाड़ी की फ्रंट सीट्स की। तो यहाँ पर आपको बहुत ही प्लेन और सिंपल और बेसिक सीट्स मिलती हैं, जो कि गाड़ी के प्राइस के हिसाब से ठीक ही हैं। लेकिन यहाँ पर आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलते हैं। हेडरेस्ट तो छोड़ो, मुझे लगता है कि ये पूरा एक ही पीस बना दिया, ये हेडरेस्ट है भी नहीं। चलो बेसिकली बात की जाए तो आपको, आपको गाड़ी में एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलते हैं, ना आगे ना पीछे, जो कि मेरे ख्याल से होने चाहिए थे। इसमें क्या है, ये तो हर गाड़ी में ही होने चाहिए, क्योंकि इससे गाड़ी की सेफ्टी ही बढ़ती है। जो पैसेंजर्स बैठे होते हैं उनकी सेफ्टी के लिए ही होते हैं एडजस्टेबल हेडरेस्ट, और इसमें ज़रूर देने चाहिए थे मुझे लगता है। और ये तो मेरे ख्याल से गाड़ी में स्टैंडर्ड ही कर देने चाहिए। और बात करें तो ये सीट्स हाइट एडजस्टेबल नहीं है, इनको आप खाली आगे पीछे कर सकते हैं और बैक रिक्लाइन एंगल चेंज कर सकते हैं। और इसका स्टीयरिंग व्हील भी फिक्स है, ये भी झुकेगा नहीं।
तो ये बिल्कुल फिक्स है, सीट भी और स्टीयरिंग व्हील भी है, आपको अपने आप को एडजस्ट करना पड़ेगा इसमें बैठने के लिए। और बात की जाए अब गाड़ी के डैशबोर्ड की, तो यहाँ पर आपको डुअल टोन ट्रीटमेंट में गाड़ी का डैशबोर्ड मिलता है, जो कि देखने में बहुत ही बढ़िया लगता है। ये अपने सेगमेंट की कहीं ऊपर की गाड़ियों से भी अच्छा लगता है दिखने में। और इसका स्टीयरिंग व्हील मुझे बहुत ही अच्छा लगता है दिखने में, क्योंकि इसमें आपको सिल्वर कलर का एसेंट भी मिलता है और ये बहुत ही प्रीमियम लगता है। लगता नहीं है कि एक चार पाँच लाख की गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील है ये। सच्ची बोलूँ, मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है इसका स्टीयरिंग व्हील। और मैंने पर्सनली गाड़ी चलाई भी हुई है, तो मुझे गाड़ी चलाने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। और इसके इंजन का परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है। चलो इंजन की बात हम उस टाइम करेंगे जब हम इंजन की बात करेंगे। अभी गाड़ी के डैशबोर्ड पे फोकस करते हैं। तो यहाँ पर आपको डुअल टोन डैशबोर्ड मिलता है, जो कि दिखने में बहुत ही बढ़िया लगता है। और बीच में आपको सबसे बढ़िया चीज़ मिलती है इसमें, वो है टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम। इसमें आपको सात इंचज़ का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, जिसको Maruti Suzuki smart play dock बोलती है। और इसमें आपको वॉइस कमांड भी मिलता है, Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth connectivity, U S B, aux सब मिलता है इसमें आपको। और एफ एम रेडियो भी, जो कि हर स्टीरियो में होता ही है। उसकी बात करना तो खैर क्या ही करें। और इसमें आपको उसके लिए एंटीना भी मिलता है ऊपर। और यहाँ पर आपको गाड़ी में मैनुअल एसी मिलता है, इसमें आप ऑटोमेटिक एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते। ये तो आप कुछ ज़्यादा ही एक्सपेक्ट कर लोगे फिर इस गाड़ी से, जो इस प्राइस में ये आपको ऑफ़र कर रही है। और नीचे आपको बार बारह वोल्ट का सॉकेट मिलता है और यूएसबी और ऑक्स के पोर्ट्स मिलते हैं। और नीचे आपको उसके पीछे ये गियर लीवर मिलता है और उसके पीछे आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स मिलते हैं। और बात करें यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो यहाँ पर आपको एक सिंपल सा बेसिक इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। इसमें आपको एनालॉग ये स्पीडोमीटर मिलता है और आपको एक एमआईडी भी मिलती है। इसमें आपको स्पीड, ये ट्रिप, ओडो, फ्यूल गेज और क्लॉक भी मिलता है। इसमें आपको क्लॉक भी मिलता है। तो चलिए पीछे चलते हैं और बात करते हैं रियर डोर की। तो यहाँ पर आपको मैनुअल विंडोज़ मिलती हैं, आपको पावर विंडोज़ नहीं मिलती हैं। आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते इस प्राइस में ज़्यादा कुछ। और यहाँ पर आपको कोई डोर पॉकेट्स भी नहीं मिलती हैं, ना ही कोई स्पीकर मिलता है। और डोर जो है वो काफ़ी पतला है, क्योंकि गाड़ी की विड्थ काफ़ी कम है। और अब बात करें पीछे की सीट्स की, तो यहाँ पर आपको बहुत ही कंफर्टेबल सीट्स मिलती हैं पीछे। सही में आप सो सकते हो उस गाड़ी में। जो कैसा लगा? अच्छा नहीं था ना? ठीक है। तो यहाँ पर आपको ठीक ठाक सीट्स मिलती है, इसमें ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है क्योंकि गाड़ी की लेंथ काफ़ी कम है और व्हील बेस भी ज़्यादा नहीं है, तो इसमें दो बंदे आराम से बैठ सकते हैं। आराम से तो नहीं बोलूँगा, लेकिन आप बैठ सकते हैं क्योंकि इसका अंडर थाई सपोर्ट भी कम है और स्पेस गाड़ी में है नहीं पीछे ज़्यादा बैठने के लिए। दो लोग ही बैठ सकते हैं इसमें, थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा दोनों लोगों को अगर बीच में तीसरा बंदा घुसाना है तो, वरना इसमें तो बैठने को तो चार पाँच भी बैठ जाएँ पीछे, क्योंकि ये गाँव वाँव के लोग लेते हैं तो ये चार पाँच बंदे बिठा के चलते हैं पीछे। और टैक्सी की बात करें तो टैक्सी में कम से कम चार बंदे बिठा लेते हैं पीछे उसमें, तो जगह की तो कोई कमी है नहीं। और गाँव छोड़ो, मैंने तो शहर में इसको कम से कम चार पाँच बंदे बिठा के पीछे देखा हुआ है, तो लोग एडजस्ट कर ही लेते हैं इस गाड़ी में। इस गाड़ी में फ़ील ही ऐसी है, क्या करें।
मतलब बहुत ही समय से चलती आ रही है, लोगों को बहुत ही पसंद है। और अपने लाइफ टाइम में कोई ना कोई कोई ना कोई क्या, हर कोई इस गाड़ी में एक बार तो बैठा ही होगा। ये और एक एट हंड्रेड ये दो गाड़ियाँ ऐसी हैं, कोई ना कोई बैठा ही होगा इसमें। कोई ना कोई नहीं सॉरी हर कोई बैठा ही होगा इसमें एक बार ही। और अब इसके दिल की बात करते हैं जो कि है इसका इंजन। तो यहाँ पर आपको एक 800 सीसी का F eight D petrol engine मिलता है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 48 पी एस की और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है 69 एन का। तो गाड़ी के वेट को देखा जाए तो इंजन पावरफुल है, पेपी भी है काफ़ी ज़्यादा। और इससे जो आपको क्लेम माइलेज मिली है मारुति सुजुकी को, वो है बाईस की। लेकिन इससे लोग आराम से तेईस चौबीस भी निकाल ही लेते हैं, क्योंकि जो चल, चलाने चलाने के तरीके पर डिपेंड करता है कौन कैसे चलाता है। अब भगाते हुए चलाएगा तो फिर वो चौबीस पच्चीस की माइलेज एक्सपेक्ट नहीं कर सकता इससे, फिर तो उसको वही पंद्रह से सत्रह के बीच में ही मिलेगी। लेकिन इसको सलीके से चलाया जाए तो इससे बीस प्लस तो आराम से निकल सकती है माइलेज बिना किसी तकलीफ़ के। तो दोस्तों बात की जाए गाड़ी के प्राइस की, तो ऑल्टो के V X I plus variant की प्राइस है four point three three lakhs ex showroom. तो दोस्तों इस इस प्राइस में आपको काफ़ी कुछ मिल जाता है इस गाड़ी में, जैसे कि आपको टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम ही मिल जाता है, सबसे बड़ी बात तो यही है। आपको सेंट्रल लॉकिंग भी मिल जाती है, आपको क्या लगा लो, काफ़ी कुछ मिल जाता है इस गाड़ी में। तो दोस्तों आज की वीडियो में तो बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस को नोटिफिकेशंस तुरंत मिल सकें। Thank you. जय हिंद।